अमबाला में दिल्ली अमरीच सर हाइवे पर ओवर स्पीड से चल रहे वहनों के चालान काटने के दुरान एक युवक ने पुलिस कर्मी की पिटाई करते हुए उसकी वर्दी फाड डाली। युवक की पहचान भटिंडा के रहने वाले लवीश बत्रा के रूप में हुई है जो की मानसिक रूप से अस्वस्त बताय जा रहा है। ये मामला 13 जलूकी की है। उस दिन युवक के परिजनों ने उसे मानसिक रूप से अस्वस्त बताय था जिस वज़े से कोई कारवाई पुलिस द्वारा नहीं की गई थी। लेकिन अब मामला उनके संग्यान में आया तो एफायर करवाई गई है। कर दो कर दो दो कर दो आया है। एक वीडियो मेरे संग्यान में कल आया था जिसके अंदर एक व्यक्ति और एक पुलिस कर्मी के आपस में हथापई हो रही है उसमें जब उसका वेरिफिकेशन करवाया गया तो पता लगा कि 13 तारीक की ये घटना है जब पुलिस ट्रैफिक पुलिस दोबारा एक जीटी आया गया था तो वहां पर एक जब इस गाड़ी की जो ये वेक्ति था बत्रा नाम का ये ओवर स्पीडिंग कर रहा था और इसको जब फ्लैग डाउन किया गया मारी नाका टीम दोबारा तो इसने बल्कि एक मोटर साइकल के अंदर अपनी गाड़ी मारी और एक्सिडेंट कर दिया और भागने की कोशिश की उसमें मौके की उपर इसको इससे पूछताच की गई और उसमें कुछ ऐसे फैक्ट्स आये थे कि ये इसकी डिप्रेसिव स्टेट में है ये और कल हमें जब ये पूरा मेटर मेरे संग्यान में आया तो मैंने इसमें F.I.R. रिजिस्टर क है और साथ ही जो उसका पूरा रिकॉर्ड है उस एक्यूस्ट का वो हम वेरिफाय करवा रहे हैं और जो भी इसमें कानूनी कारवई बनती होगी वो उसको हम अमल में लाएंगे ये वैसे पीछे से बठंडे का रहने वाला है लेकिन इनका यहां पे अमबाला के अंदर भी इनका यहां पर भी गार रहा है इनका के उपर हम एक पार वेरिफाय करेंगे उन चीज़ों को और उसी साब से कारवई अमल में लाएंगे वो देखे ये ये जो पूरी वीडियो है ये आपके जो वाइरल हुई है उस वो एक छोटा सा हिस्सजा है उस पूरी वीडियो का उस इंसीरिन्ट चेंदर जो मैंने एक डियसपी सिटी के अंदर एक इनकारी अर्डर की है तांकि हम पूरा घटना करम जो उस दिन हुआ था वो भी उसके उपर एक उसकी पूरी तफ्तीश कर सकें तस्दीक कर सकें कि उसमें क्या घटना करम हुआ था अगर किसी हमारे पुलिस कर्मी का भी कौई कसूर पाया जाता है कि उसने जो उसे expected behavior था वो नहीं किया तो उसका भी संग्यान लेंगे और वैसे जो अभी तक की मेरी जानकारी है उसमें ये वीडियो एक छोटा सा हिस्सा है बूरे प्रकरन का और उसमें उस वीडियो को वहाँ पर बाद में उसने लोगों के साथ भी कुछ मिस बहेव किया था और लोगों और पुलिस की टीम ने उसको वहाँ पर डिटेन भी कर लिया था और उसके बाद अब कल उसकी उपर एफ़र रेजिस्टर की गई है और जो भी आगे कारवई होगी उसको हम अमल में लाएंगे